Hey you beautiful people सबसे पहले आप सभी को नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएँ। I hope आपका ये साल बिल्कुल आपके सुनहरे सपनों जैसा बीते एंड आप और आपका परिवार खुश रहे, मस्त रहे और तंदुरुस्त रहे। चलो फिर आज के दिन को और ज़्यादा यादगार बनाएँगे अपने खाली समय में एक मस्त और ज़बरदस्त मूवी देख के। पर उससे पहले यार थोड़ा मुझे भी अपनी शुभकामनाएँ दे दो, कमेंट करके मुझे भी हैप्पी न्यू ईयर बोल दो। क्या पता मेरा भी ये साल सबसे बेस्ट हो जाए हाँ? क्योंकि दुआओं में बहुत ताकत होती है। चलो फिर आते हैं अपनी आज की मूवी पर। ये एक sci-fi थ्रिलर मूवी है जो आई थी 2006 में, बट इसकी स्टोरी चलती है 2027 में, यानी 2027 में। एंड इस तरह की concept पर बनी फ़िल्में मुझे पर्सनली काफ़ी इंटरेस्टिंग लगती हैं। सो इस फ्यूचर की दुनिया में सैडली पूरी उथल पुथल मची होती है। हर तरफ़ तबाही दिखती है, क्योंकि इस दुनिया का सबसे यंग सिटीजन महज 18 साल की उम्र में मर जाता है। अब आप सोचोगे कि सबसे यंग और वो भी 18 साल का, ये कैसे? तो दरअसल बात ये है कि इन 18 सालों में कोई भी दूसरा बच्चा पूरे प्लेनेट पर पैदा नहीं हुआ होता। दुनिया की सारी औरतें बांझ हो चुकी होती हैं, जिसका जवाब साइंस के पास भी नहीं होता कि आखिर दुनिया की सारी औरतें बांझ कैसे हो गई, क्यों ये औरतें बच्चे नहीं जन्म दे पा रही। इसी केओस की वजह से पूरी इंसानियत का वजूद खतरे में होता है। और ऐसे ही हालात रहे तो धरती से सारे इंसान कुछ ही सालों में खत्म हो जाएँगे। बिकॉज़ ऑफ़ दिस मिस्ट्री पूरी दुनिया में हर तरफ़ टेंशन होता है। कई जगहों पर तो जंग के हालात भी होते हैं। हर तरफ़ इंसानों की एक्सटिंक्शन से पहले इस मिस्टीरियस इनफर्टिलिटी की बीमारी का तोड़ खोजने में साइंटिस्ट अपना सर खपा रहे होते हैं। बट उन्हें ना इसकी वजह पता चलती है और ना ही इस इनफर्टिलिटी का इलाज। पूरी दुनिया में इंसानों की ये आखिरी जनरेशन होती है। पूरी दुनिया के लोग ये मान चुके होते हैं कि हम इंसानों का खात्मा तय है। अब इसे करिश्मा या अफवाह ही कहेंगे कि इंसानों के गायब होते इस वजूद के बीच एक लेडी के मिस्टीरियसली प्रेग्नेंट होने की जानकारी मिलती है, जो कि इस दुनिया में नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल होता है। एंड अगर ये बात सच हुई तो सब कुछ दोबारा से ठीक हो जाएगा। अब एक बंदा थियो जो एक एक्टिविस्ट होता है, उसे भी ये बात पता चलती है। एट फ़र्स्ट उसे भी ये अफवाह लगती है क्योंकि प्रेगनेंसी और बच्चे इस दुनिया में सिर्फ़ एक इतिहास बन चुके होते हैं, जिसके बारे में दोबारा से सुनाई देना या दिखाई भी देना विश्वास ही नहीं बल्कि कल्पना के भी परे होता है। अब कुछ लोग इस लेडी को थियो को सौंप देते हैं, जिसे इस लेडी को एक ह्यूमन प्रोजेक्ट चला रहे साइंटिस्टों के पास ले जाना होता है, जो इस लेडी और इसके प्रेगनेंसी पर रिसर्च करके इस इनफर्टिलिटी का इलाज खोजने की कोशिश करेंगे। बट ये इतना आसान नहीं होने वाला। इतने सालों बाद भी किसी के प्रेग्नेंट होने वाली ये खबर ज़ाहिर सी बात है, इस तबाह होते दुनिया में आग की तरफ़ फैल सकती है। एंड अगर ऐसा हुआ तो हो सकता है इस उम्मीद की किरण को रोशनी बनने से पहले ही बुझा दिया जाए, क्योंकि इंसानियत के दुश्मन खुद इंसान ही होते हैं। बट ये तो बात की बात है, उससे पहले क्या सच में ये लेडी प्रेग्नेंट है या बात कुछ और है? वेल, इन सब सवालों का जवाब आपको मिलेगा 2006 में आई ये मूवी देखने के बाद। इस बेहतरीन थ्रिलर और एक्शन से भरपूर मूवी का नाम है चिल्ड्रन ऑफ़ मैन, जिसका IMDb रेटिंग 7.9 है। चलो फिर देखने के बाद बताना मूवी कैसी लगी। सो मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार एंड जय हिंद।